दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगाएं काम में लगाएं थोड़ा आगे बढ़ते हैं अर्थराइटिस पर चलते अर्थराइटिस दो तरह का रुमेटिड और ऑस्टियों दोनों तरह के अर्थराइटिस में एक मेडिसिन तो मैं पहले ही बता चुका हूं चुना जिसको आप कभी बी इस्तेमाल करिए दूसरी मेडि अर्थराइटिस के लिए रुमेटिड है तो ऑस्टियों है तो लेडे का दरीका बता चुका हूं एक छोटा चंबच में दीका दाना एक किलास गरब पानी में रात को डालना सबेरे उठके पानी सिपसिप पीना दाना चबाकर तो अर्थराइटिस और एक एक्स्ट्रा और ऐसी कंडिशन हो सकती है कि वो दो कदम भी ना चल सके हाथ भी नहीं हिला सके इतना दर्द उनको होता है तो लेटे रहते हैं बैट पे करपट भी नहीं बजल सकते उस कंडिशन के लिए जिनको बहुत पुरानी अर्थराइटिस है बीस साल पच्छीस साल पंद्राइट संस्कृत में उसको पारिजात कहते हैं उसमें सफेद रंग की फूल आते हैं और नारंगी रंग की डंडी पूल में बहुत देज खुश्पू आती है रात को ही फूल खिलते हैं सुबह जब आप उठेंगे तो वो जमीन में गिरे हुए मिलते हैं वो है परिजाद वो है हार सिंगा है जी रात की रानी अलग है हार सिंगा रहे पारिजाद कुछ ऐसे हो सकते हैं दो चार परसंट लेकिन जादा गिर जाए और ध्यान ये रखिए कि रात को फूल खिलते हैं खुश्पू बहुत तेज होती है दूर तक आती है डंडी हमेशा उसकी नारंगी होती है इस्टेप पार्ट उसका और इंज होता है और फूल जो है सफेद होता है ये पेड़ है और चावल को डालते हैं वह तो मुझे नहीं मालूम है आप इसके पत्ते लेजिए ये पेड़ के पत्ते छे से साथ पत्ते लेना है एक बार ने और उसको पीसना है पत्ते को प्थर पीस लीजिए थोड़ा पानी डालके पिस गया तो एक किलास पानी में वो मिला के पीसा हुआ चत्नी मिला के उसको बॉयल करना है पानी को और इतना बॉयल करना है कि पानी आधा हो जाए काड़ा बन गया अब यह जो काड़ा बन गया है इसको ठंडा करके फिर पीना और ये सबेरे ही पिना हैं तो इसलिए रात को बना के रख दीजे सुबह उठकर इसको खाली पेट पी दीजे और पिला दीजे जिनको भी पुराना जोडों का दर्द है 10 साल हो गया, 20 साल हो गया, 25 साल हो गया बहुत तकलीफ है, चल नहीं सकते हैं, बैट नहीं सकते हैं, उठ नहीं सकते हैं, ये उन सब के लिए अम्रुत की तरह से काम करता है। हाँ, वही है, तीन महीने लगातार दे दो, फिर ब्रेक कर देना, फिर और तीन महीने दे देना। मैंने इसमें देखा है कि ज़्यादातर केस एक से तेड़ महिने में ठीक हो जाए तीन महिने तर तो बहुत रेर केस हैं जितको लेना हुआ दोस्तो सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिल लाइब कमेंट और शेयर करें और हां हमारा एंडरोड एप डाउनलोड करना ना भूले